जो सरदार पटेल पर अपने विचार रखने आ रहे हैं, वो हैं दिल्ली के गौरव गर्ग।
मैं भारत की उपज हूँ, सारी दुनिया में बिगुल बजाऊँगा, भारत माता के गले में विजयश्री का हार चढ़ाऊँगा। चांदनी की आभा हूँ मैं, भारतपुर का चाँद, स्वर्ण युग की गाथा गाते प्रेम से लिया सबको बाँध। यहाँ उपस्थित सभी सभाजनों को मेरा गौरव गर्ग का सादर प्रणाम। आज हम ऐसे महान व्यक्तित्व सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को पुष्पांजलि अर्पित कर रहे हैं, जिन्होंने भारत को एक करने में और स्वाधीनता दिलाने में अपना जीवन निसार कर दिया। सरदार वल्लभ भाई पटेल भारत माता के वह वीर सपूत थे जिन्होंने भारत में ऐसी क्रांति पताका लहराई जिसका परिणाम आज यह अजय, अभय और अखंड भारत देश है। भारत देश का प्रत्येक वासी सरदार वल्लभ भाई पटेल का ऋणी है। उनकी अपने देश के प्रति निष्ठा कौन नहीं जानता। उन्होंने टुकड़ों में विभाजित भारत को एक कर दिखाया। उनका मानना था कि हमारी विभिन्नता ही हमारी अभिन्नता का प्रतीक है। पाँच सौ पैंसठ रियासतों को संगठित करके उन्होंने बतलाया कि हमारा बल हमारी एकता में है और एकता का दूसरा नाम ही भारत देश है। इसी एकता के बेमिसाल हौसले के कारण उनकी, उनको स्टैच्यू ऑफ यूनिटी का सम्मान दिया गया और उनकी एक सौ बयासी मीटर ऊँची प्रतिमा का अनावरण नर्मदा नदी के तट पर किया गया। दरअसल यह नाम या उपाधि भर नहीं, अपितु उनकी तपस्या है। अखिल भारतीय सेवाओं को गति देकर उन्होंने देश के इतिहास में अपनी महान का, अपनी महान गाथा के किस्से दर्ज करवा दिए। मित्रों, ऐसे महान तप, त्याग और साधना ही एक सच्चे राष्ट्र सेवक की नींव है। इसीलिए हमें इस विरासत को अपनी भावी पीढ़ियों तक पहुंचाना होगा, जिससे सदियों तक देश इनकी कर्मनिष्ठा को नमन करता रहे। वे तब भी हमारे सरदार थे और आज भी उनके आदर्श हमारा नेतृत्व करते हैं। अंत में मैं अपनी वाणी को विराम देते हुए यही कहना चाहूंगा कि रवि कहता केवल एक बात, क्यों है उनकी ऊँची बिसात, निर्निमेष आसमान में खड़े रहे, तभी सरदार की अग्रणी भूमिका निभाते रहे, तभी सरदार की अग्रणी भूमिका निभाते रहे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
धन्यवाद गौरव गर्ग।